किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में गेहूं के टॉप किस्म श्रीराम 303 और एच डी तीस छियासी के बारे में बात करेंगे कि इन दोनों टॉप किस्मों में से सबसे बेस्ट कौन है। किसान भाइयों, आपको हम बता दें कि गेहूं के टॉप किस्म के साथ साथ और कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है, जिससे आप अधिक उत्पादन ले सकते हैं, साथ ही इसको बेचकर ज़्यादा मुनाफा भी ले सकते हैं। तो चलिए किसान भाइयों, उन बातों को जान लेते हैं कि किन बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है। सबसे पहले किसान भाइयों, gehu ki kheti करते समय सिंचाई की जरूरत होती है, यानी गेहूं को बोने के बाद समय समय पर सिंचाई करना जरूरी होता है। दूसरे नंबर पर किसान भाइयों, आपको फर्टिलाइजर यानी खाद की जरूरत होती है। यानी कहने का हमारा मतलब हुआ कि समय समय पर कौन सी खाद कब डालें, किस समय डालें, ताकि आपके पौधा का ग्रो अच्छा हो, इसकी भी जानकारी रखना जरूरी होता है। तीसरे नंबर पर किसान भाइयों, गेहूं में लगने वाला रोग जैसे पत्ती धब्बा रोग, गेरुई या रेतुआ रोग, दीमक कीट तथा तना छेदक इत्यादि के नियंत्रण हेतु सही कीटनाशक दवा का स्प्रे करना जरूरी होता है। यानी समय समय पर गेहूं में लगने वाले रोगों के नियंत्रण करना जरूरी होता है। किसान भाइयों, यही महत्वपूर्ण जानकारियां थी। यदि किसान भाइयों गेहूं बोते समय आप इन्हीं सभी बातों का ध्यान रखते हैं तो आपको गेहूं की अच्छी उपज होने से कोई नहीं रोक सकता। तो चलिए किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं गेहूं के टॉप किस्म श्री राम 303 और एच डी तीस छियासी के बारे में। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल में। तो किसान भाइयों, सबसे पहले नंबर पर हम श्री राम 303 के बारे में जान लेते हैं। तो किसान भाइयों, आपको हम बता दें कि यह एक अच्छी किस्म की वैरायटी, यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो यह मार्केट में आपको सत्रह सौ रुपया पर बोरी के आसपास मिल जाता है, जो 20 केजी का बोरी होता है, जिसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा होती है, साथ ही तेज हवा में इसका पौधा गिरता नहीं है। किसान भाइयों, इसके साथ साथ इस किस्म में बारिश 70 से 80 दिन में आ जाती है तथा आप इसका खेती अगेती या पिछेती लगा सकते हैं। किसान भाइयों, यदि आप इस वैरायटी की खेती अगेती करते हैं तो आपको उत्पादन ज़्यादा देखने को मिलेगी। यदि आप इस वैरायटी की खेती पिछेती करते हैं तो आपको उत्पादन कम देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, गेहूं के इस वैरायटी में कल्लों की संख्या ज्यादा देखने को मिलती है, साथ ही इसकी बलियां की लंबाई भी ज्यादा होती है तथा दाने मोटे और दानों में चमक भी ज्यादा देखने को मिलती है, जिससे मार्केट में इसका डिमांड ज्यादा हो जाती है। इसके साथ साथ अच्छा रेट भी देखने को मिल जाती है। किसान भाइयों, इसके पकने की अवधि की बात करें तो ये करीब 110 से 120 दिन में तैयार हो जाती है। यदि हम इसके उत्पादन की बात करें तो इसकी उत्पादन 75 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से हो जाती है। यदि हम इसके बीज दर की बात करें तो किसान भाइयों, आपको हम बता दें कि अगर आपके खेत में अच्छी नमी हो तो इसको आप 40 केजी पर एकड़ के हिसाब से बुआई कर सकते हैं, नहीं तो आप इसकी मात्रा बढ़ा भी सकते हैं। दूसरे नंबर पर किसान भाइयों, गेहूं के एच डी तीस छियासी के बारे में बात करते हैं तो किसान भाइयों, आपको हम बता दें कि गेहूं के एच डी तीस छियासी की वैरायटी बहुत टॉप वैरायटी मानी जाती है। इस किस्म का पौधा गहरे हरे रंग का होता है तथा पत्तियां बिल्कुल सुंदर होती है। साथ ही इस, इस किस्म के तना मोटा होता है जिसके कारण फसल नीचे नहीं गिरती। किसान भाइयों, इसके ऊंचाई की बात करें तो इसकी ऊंचाई अंठानवे से 100 सेंटीमीटर तक होती है। इसके साथ साथ इसके बालियां 90 से 100 सेंटीमीटर तक होती है। इसको पकने की अवधि की बात करें तो इसको पकने में 140 से 145 दिन का समय लग जाता है। किसान भाई, इसके कल्लों की संख्या 13 से 14 देखने को मिल जाती है। साथ इसकी बालियां की लंबाई 12 से 14 सेंटीमीटर तक होती है। किसान भाइयों, इसके 1000 दानों का वजन 40 से 45 ग्राम तक होता है। यदि किसान भाई उसके सिंचाई की बात करें तो इसको 4 या 5 सिंचाई की जरूरत पड़ती है। किसान भाइयों, इसके उत्पादन की बात करें तो इसको उत्पादन 25 से 28 क्विंटल प्रति एकड़ की दर से हो जाती है।